बहुत सारे लोगों को ये शिकायत रहती है कि मैंने बहुत अच्छा वीडियो को content बनाया है, वीडियो डाल दी है, दो दिन हो गए है, तीन दिन हो गए है, एक या दो व्यूज बड़ी मुश्किल से आये हैं, व्यूज नहीं आ रहे हैं, वीडियो को content भी अच्छा है, लेकिन व्यूज नहीं आ रहे हैं, लोग देख नहीं रहे हैं वीडियो को, बहुत ज़्यादा frustration में आ जाते हैं कई लोग, तो बहुत ज़्यादा लोग सोचने लग जाते हैं, और ऐसा भी लगने लग जाता है कि अब मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा, मेरी वीडियो पर व की पास, अब आप सारे वीडियो तो नहीं देखते हैं, जैसे आप सर्च करते हैं 10, 20, 30, 40, 50 बहुत लंबी लिस निकल के आती है यूट्यूब की तरफ से, आप कौन सा वीडियो देखते हैं, खुद सोचे, आप वही वाला वीडियो देखते हैं, जिसका आपको दिखता है कि साइड में जो एक फोटो सी लेती है, उस फोटो के अंदर अच्छा अट्रेक्टिव सा कुछ content लिखा है, कुछ photo लगी है attractive सी, यानि कि जिसका thumbnail आपको अच्छा सा दिखता है, लगता है आपको की thumbnail अच्छा है तो अंदर का content भी अच्छा ही होगा, आप एक बार उस पर क्लिक करके जरूर देखते हैं क्योंकि थमनेल अच्छा था आपने क्लिक करके देख लिया हो सकता है वीडियो अच्छी हो ना अच्छी हो बाद में फिर आप देख लेते हैं उस आप से जिजमेंट ले लेते हैं लेकिन एक बर आप क्लिक करके देखते हैं अगर आपको महनत कर रहे हैं आप महनत से YouTube वीडियो बनाते हैं आप एक अच्छा सा थमनेल भी बना लीजे और अच्छा सा थमनेल अगर आप लगा देंगे तो आपकी वीडियो पे अच्छा सा व्यूज आएंगे लाइक आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आप कैसे HD थमनेल बना सकते हैं बहुत सिंपल है वेरी सिंपल स्टेप में आपको समझाने वाला हूँ आप पहली बार में सीख जाएंगे अच्छा सा थमनेल बनाना और उसके बाद आप अपनी वीडियो पे अच्छा सा थमनेल बनाएंगे रिक्वेस्ट करता आपको किसी और वीडियो को देखने के जरूत नहीं पड़ेगी कि थमनेल को कैसे बनाना है यूटूब वीडियो के लिए ये मेरा आपसे वादा है दोस्तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प् पिक्सल लैब का में यूज करने वाला हूँ स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एक इमेज जैसे दिखाई दे रही है ये आपका फॉर्मेट है अब आपको यूटूब थमनेल बनाना है तो यहां से तीन डोट पर क्लिक करके हम लोग सेलेक कर लेंगे एक कस्टम साइज यानि यूटूब थमनेल बनाना है यहां से सेलेक करेंगे जैसे सेलेक करेंगे हमें दिखा रहा है यूटूब थमनेल पर क्लिक करते ही 1280-720 का ये रेश्यो रहेगा 16-9 का एस्पेक्ट रेश्यो आपको पता भी इस पर ओक्के करते ही यह आपकी स्क्रीन आ गई यानि कि यह बोक्स से बने हैं यह आपके बेग्राउंड के एडिटिंग के लिए है बेग्राउंड में आप कलर मान लीजिए आपका कोई भी कलर आपने सिंगल कलर ही करना है यानि मैं आपको कुछ रेड सा कलर ले लेता हूँ यह पूरा रेड मेरा बेग्राउंड हो गया है ग्रेडि जी हम यहाँ पर कोई ने कोई एक single color लेके देख लेते हैं और इस color को adjust कर लेते हैं यह आपके उपर depend करता है किस सरे की color background आपको चाहिए आपकी thumbnail के लिए कोई भी आप select कर सकते हैं इसके अंदर से कोई issue नहीं है इसके बाद दोस्तों background में कोई image लगा नहीं है तो हम image से select भी कर सकते हैं अगर phone में नहीं तो हम नहीं भी photo क्लिक कर सकते हैं यहाँ पर नीचे option from camera कैमरा में जाके हमने कोई भी photo अपने हाँ क्लिक कर ली उस photo को done करने के बाद हम उसको भी ऐसे background यूज़ कर सकते हैं अगर हमें लगता है कोई background में बहुत अच्छी हमारे पास photo available है तो व अब हम normal background पर आ गए हैं दोस्तों आप समझे का होंगे background के लिए mostly चीज़े हमने देख लिए हैं या तो हम लोग अपनी background गैलरी से select कर सकते हैं photo click कर सकते हैं या कुछ यहाँ पर अलरड़ी दिये भी हुए हैं आप देख सकते हैं इन में से कोई भी option आप select कर सकते हैं जो भ draw के option पर जा कि अगर कुछ भी हमें draw करके देखना है कुछ arrow बनाना है कुछ mark करना है वो हम pen से select करके कर सकते हैं very simple है दोस्तों draw करना भी इसके बाद इसको select करने गाद एक final image हम ले लेते हैं जिस पे हमें thumbnail बनाना है मुझे ये वाला background अच्छा लग रहा है इसको select कर लिया ये कुछ shape है मैं shape भी ले सकता हूँ बहुत तरेगी star, triangle, hexagonal बहुत सरी shape है अगर use करना है हमें चाहिए background में हमारी image के लिए तो हम use कर सकते हैं otherwise इसको हटा भी सकते हैं अभी के लिए मैं इसको रख लेता हूँ देखने के लिए इसके बाद हम select करते हैं कोई भी image हमें एक image चाहिए background के उपर, यहाँ पर आप देख सकते हैं image का option, import का option आ रहा है, import पर click करते हैं मेरी gallery में बहुत सरी images है, कोई भी image ले लूँगा, मेरे app के साब से, मेरे को जो भी जैसा भी बताना है कुछ भी ले सकता हूँ, screenshot ले सकता हूँ, किसी भी चीज़ का, कोई भी photo ले सकत इस photo में editing हम बहुत तरीके से कर सकते हैं, इसके लिए बहुत सारी चीज़े हैं, जैसी कि सबसे पहले इसमें हम major use करते हैं, सबसे जादा लोग use करते हैं, वो है stroke, stroke यानि कि बार बार background outline, boundary सी बन जाती है, बड़ी अच्छी सी लगती है, अगर यह सिर्फ image होती, side में, box type मे अच्छी लगती, वो भी हम आगे करके देख लेंगे, generally लोग stroke का use करते हैं, बहुत सारे यूट्यूबर stroke का use करते हैं, thumbnail के अंदर, अभी हम देख लेते हैं, इसका side का ही एक पर erase करने कोशिश करते हैं, eraser का option आपको दिख रहा है, enable करेंगे, इसके लावा यह दो option और हैं, कुछ tolerance को high and low करके भी हम check कर सकते हैं, अभी हम eraser का use करेंगे, eraser का use करने से हम क्या करना चारें, इस जो एक photo हमारी, इस photo के लावा जो भी background में सब erase हो जाए, थोड़ा सा eraser को हमने size में बढ़ा कर लिया, हम चाहें जिस हिसाब से इसको, जिस shape में इसको erase कर सकते हैं, हमने erase कर इस जो photo बनेगी, उस पे हम stroke लगा के देखेंगे, तो और भी जादा अच्छा लगेगा दोस्तों, इसको जिससे साब से चाहेंगे, हमारी practice के उपर है, उससे साब से हम इसको erase कर सकते हैं, erase करने के बाद थोड़ा सा जादा अच्छी लगीगी, कोई भी आपकी image है, आप जिस भी चीज़ के बारे में बताना चाहते हैं, वो photo आप select कर सकते हैं, मैंने just एक example के लिए photo लिए, आप अपनी photo लगा सकते हैं, किसी भी object की photo लगा सकते हैं, देखिए दोस्तों, erase करने के बाद कुछ इस तरह की shape आगी, अब हम stroke को थोड़ा सा कम जादा adjust यहां से कर सकत हैं, इसके लावा इसके अंदर हम stroke के अलावा इसको हम 3D shape दे सकते हैं, shadow दे सकते हैं, enable करेंगे, तो आप देख सकते हैं, यह आपका radius, यानि कि आप थोड़ा सा changes देख रहे हैं, photo के अंदर बड़ा ही प्यारा सा लग रहा है, इसके लावा emboss भी कर सकते हैं, हम लोग enable करक इस तरह से हम अपनी, जो import कीवी image है, उसमें effect डाल सकते हैं, और भी बहुत सारे हैं, जो आप try करके देख सकते हैं, तो यह एक portion होगे, हमने background select होगे, आप हमारी image select होगी, अब second आता है text, text बड़ा important है, जो भी आप बताना चाहते हैं, बड़ा ही अच्छे से highlight करके आप ल जाएं कैसे, okay करेंगे इसको, इसको हम लोग size adjust कर सकते हैं, दोस्तो, thumbnail बनाएं जो हमने लिखा है, इसको हम size adjust करने के लिए, styles अलड़ी आपके पास कुछ होगी, वहाँ से direct भी कर सकते हैं, manually भी आप कर सकते हैं, जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे size पे, size पे click करने के बोल्ड कर सकते हैं, italic कर सकते हैं, underline कर सकते हैं, यह basic function से आपको पता है, इसके बाद सबसे important आता है, इसको हम लोग curve करना है, अगर किसी चीज़ को curve करके देखना हमें, तो इसकी size को हम लोग angle में, किसी भी angle में bend कर सकते हैं, वो हमें, जैसा हमें design चाहिए, उस सबसे adjust कर सकते हैं, अभी हमें नहीं चाहिए, हम लोग इसको aserties रखेंगे, थोड़ा सा करके देख लेते हैं, इसका आद हम इसमें stroke डाल के देखते हैं, 3D shape डाल के देख लेते हैं, 3D के बाद अब हम इसमें stroke के अलावा इसमें सबसे important जो चीज़ है, एक बार हम इसमें blending हटा देत हैं दोस्तों, color change करने के बाद में हम इसका कोई भी color ले सकते हैं, जैसा आपने background में किया था, वैसा यहाँ भी है, आप चाहे तो dual color भी ले सकते हैं, चाहे तो single color भी ले सकते हैं, जाता dual color लेंगे तो अच्छा लगता है, मैं यहाँ पर single color लेके, मैंने मान लीचे pink color select कर ल हैं, यानि कि अपने mobile में ही मैंने type कर लिया हिंदी में, इसको अब हम, यही सारी चीज़ां हम इसके साथ करेंगे, इसके editing कर सकते हैं, इस text की भी, इस text के अंदर हम color दे सकते हैं, इसका size adjust कर सकते हैं, इसको stroke दे सकते हैं, इसको shadow दे सकते हैं, इसको reflection दे सकते हैं, इसको emboss कर सकते हैं यह सारे फीचर जैसे ही आप एक बर ट्राइ करके देखेंगे आपको क्लियर हो जाएगा कि यह वाले फीचर को यूज करूँगा तो मेरा टेक्स्ट कैसा दिखेगा देखें दोस्तों अभी तक आपने सिंपल लिखा था जैसे इन फीचर का यूज करेंगे आपका लिखा हुए टेक्स्ट ही बहुत अच्छा अट्रेक्टिव सा नजर आएगा देखें अब आपका दीरे-दीरे ग्लो आने लग गया है इस फॉंट के अंदर भी इस तरह के फीचर बेसिक फीचर से आप यूज करके देख सकते हैं इसके बाद दोस्तों ये जारे फीचर यूज करने बाद इसमें मैं 3D एफेक्ट डाल के देखता हूँ 3D एफेक्ट डालने के बाद बहुत अच्छा लग रहा है इसके अलावा इसके अंदर 3D शेडो भी डाल सकते हैं इसका साइज एड़स्ट कर लेते हैं और भी चाहें तो बहुत कुछ कर सकते हैं इस एप के अंदर काफी कुछ है अब हम अपना एको टेक्स नीचे लिख लेते हैं जैसे हमाँ क्लिक करेंगे प्लस पर साइन पर क्लिक करने के बाद हमारे टेक्स एड़स्ट कर सकते हैं इसको हम tilt भी कर सकते हैं नीचे जो आप दिख रहे हैं एक छोटी सी कर्व इसको पकड़के हम जिस भी एंगल में चाहिए इस टेक्स्ट को लिख सकते हैं अब यहां हम लिख लेते हैं कि आसान स्टेप्स में आसान स्टेप्स में इसको हमने टाइप कर लिया है डन करेंगे ओ और बाकी स्टोक को एनेबल कर देंगे स्टोक एनेबल करने के बाद और भी अच्छा लग रहा है और चाहें तो बाकी फीचर्स को भी यूज़ कर सकते हैं बड़ा ही सिंपल है आपने अलड़ी देख लिये हैं अब मैंने फोटो को एडजस्ट कर लेता हूँ एक बार ओल् नीचे एडजस्ट कर सकता हूँ बड़ा ही सिंपल है एको टेक्स्ट एड़ करना है तो थोड़ा सा नीचे की तरफ इसको एडजस्ट कर लेते एक नया टेक्स्ट प्लस पे जाके एड़ किया हम हम HD लिख लेंगे English के अंदर HD टाइप करेंगे और उसको भी हम एडजस्ट क करना सीख लिया तीसरा आपका है बेक्राउं तीन चीज़ें आपको सीखनी है तीनों आने के बाद आपका थमनेल परफेक्टली रेड़ी हो जाएगा कोई बहुत बड़ी लंबी चोड़ी बात नहीं है सिंपल से फीचर से एक बर करेंगे आपको याद हो जाएंगे कि सकते हैं इस तरह कि आप बेग्राउंड ले सकते थे लेकिन हमने चूकि वह वाला सेलेक्ट कर लिया है अब आप इसको सेवाज प्रोजेक्ट या सेवाज इमेज कर सकते हैं आप शेयर के बटन पर क्लिक करेंगे और यहां से फॉर्मेट हम लोग जेपीजी के बजाए पी प्रोड कर सकते हैं यूट्यूब पर बहुती HD क्वालिटी का आपका थमनेल है और आप इससे भी ज़्यादा अच्छा थमनेल बना सकते हैं बहुती आसान स्टेप्स में आप सीख सकते हैं तो इस वीडियो में हमने जाना कि आप इक अच्छा थमनिल कैसे बना सकते हैं यह मैंने करके अपको अपनी にस्क्याद आती है प्रावल्लम आती है मुझे comment box में जरूर बताएं definitely मैं आपके comment के reply करूँगा और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो अपनी family और friends में share करें ताकि वो लोग भी इस तरह के अच्छे वीडियो के thumbnail बना सकें, thank you very much दोस्तो, thank you thank you